जय Hind students, this is the sixteen chapter Aladdin and the magic lamp. ये सिक्सटीन चैप्टर है Aladdin और जादुई चिराग। इसमें Aladdin की कहानी हो सकता है बहुत सारे बच्चों ने सुना होगा। इसमें Aladdin और जादुई चिराग के बारे में कहानी है। सबसे पहले इस कहानी को जानने के लिए, कहानी को पढ़ने के लिए सबसे पहले हम ये जानते हैं इसमें कैरेक्टर्स कौन-कौन है। तो सबसे पहले कौन है, देखो आप कि Aladdin है, Aladdin है और ये Aladdin कौन है? अ पुअर टेलर सन, एक गरीब दर्जी का बेटा है Aladdin. मुस्तफ़ा कौन है? Aladdin dead father, Aladdin के मरे हुए पिताजी हैं। जरीना कौन है? जरीना Aladdin मदर, Aladdin की माँ। Wicked wizard, wicked wizard means क्या होता है? एक बुरा जादूगर। ये कौन था? Aladdin फॉल्स अंकल, Aladdin के झूठे चाचा, झूठ मूठ के चाचा, नकली चाचा। द जीनी, जीनी कौन था? ऑफ the lamp, जादुई चिराग से निकला हुआ जिन। तो सबसे पहले दृश्य में देखें क्या होता है। सीन फर्स्ट है, इसमें है कि इवनिंग, शाम का समय है। Aladdin and his mother are eating a simple meal of dry bread and vegetable soup. शाम का समय है, Aladdin और उसकी माँ दोनों साधारण खाना खा रहे हैं। खाने में क्या है? तो सूखी रोटी है और सब्जी है। Aladdin कहता है, mother I met my uncle in the street this morning. माँ आज सुबह मैं, अ, स्ट्रीट यानी कि गली वाले सड़क में मैं अपने अंकल से मिला। यह सुनकर जरीना चौंक जाती है। जरीना बहुत ही चौंकते हुए पूछती है, your uncle, did he tell you his name? क्या उसने तुम्हें अपना नाम बताया? Aladdin, Aladdin कहता है, he said he is father's brother. वो कह, उसने कहा कि वह मेरे पिताजी के भाई हैं। और हम लोग सभी जानते हैं कि पिताजी के भाई कौन होते हैं? हमारे अंकल होते हैं, होते हैं ना। तो Aladdin को तो यही लगा, लेकिन क्या सच में वो Aladdin के चाचा थे? तो हम लोग इस कहानी को पढ़ के जरूर जानेंगे। तो जरीना कहती है, मुस्तफ़ा's ब्रदर, उसे यकीन नहीं हो रहा था। मुस्तफ़ा उसके पति का नाम था, यानी कि Aladdin के मरे हुए पिता का। What did he say? Someone knocks at the door. और वो पूछ ही रही थी, मुस्तफ़ा के भाई, क्या कहा उसने? तभी दरवाजे पर किसी की दस्तक हुई। किसी ने दरवाजा खटखटाया। What's that noise? Who's there? Aladdin, go and find out. तो उसकी माँ कहती है, ये कैसी आवाज़ है, कौन है वहाँ? Aladdin जरा देखो तो वहाँ कौन है। और फिर Aladdin क्या करेगा, वहाँ जाएगा, देखते हैं क्या होता है।
फिर Aladdin goes and opens the door, जाता है और दरवाज़ा वहाँ खोलता है। Greetings uncle, mother mother come quickly, uncle has come to see us. और जब उसने दरवाज़ा खोला तो क्या देखा, ये तो अंकल है उसके, वही अंकल जो जो रोड पर मिले थे। और उसने उसका अभिवादन किया और माँ को बुलाया, माँ माँ जल्दी आओ, देखो तो मेरे चाचा हम लोगों से मिलने आए हैं। तो वो विजार्ड था, जादूगर था, तो जादूगर greeting to you Aladdin, Zarina comes to the door, greetings to you Zarina. और आने के बाद क्या किया कि जैसा ही जरीना वहाँ पे गई दरवाजे पर, तो उस विजार्ड ने, उस जादूगर ने जरीना का भी अभिवादन किया। जरीना कहती है, who are you, how do you know my name, I don't you, I I don't know you. तो जरीना कहती है, कौन हो तुम, तुमने मेरा नाम कैसे जाना, तुम्हें कैसे पता है मेरा नाम, मैं तो तुम्हें नहीं जानती। तो विजार्ड, वो जादूगर कहता है, Zarina don't you remember me, Zarina क्या सच में मैं तुम्हें याद नहीं हूँ? I am your dead husband's brother, मैं तुम्हारे मरे हुए हस्बैंड का भाई हूँ। तब जरीना कहती है, Mustafa's brother, after so many years, please come inside, do sit down. तब फिर जरीना को भी लगा कि हो सकता है कि ये मुस्तफ़ा के भाई ही होंगे। तब जरीना कहती है, इतने सालों बाद आप आए, कृपया अंदर आइए और बैठ जाइए। कोई घर आता है तो क्या करते हो, उसे बैठने के लिए पूछते हो ना। फिर देखिए विजार्ड ने क्या कहा, जादूगर ने क्या कहा, thank you, peace be upon you to Aladdin. Aladdin, I need your help, I am an old man, tomorrow I must take take out the treasure which I have hidden in a secret place. Will you get it for me? I will make you very rich if you help me. तो जब ज-, उन लोगों ने जब उनको अंदर बुलाया तो विजार्ड ने धन्यवाद कहा और कहा कि Aladdin, तुम्हें देखकर मेरे दिल को शांति मिली, अच्छा लगा कि मेरे भाई का कोई औलाद भी है, ऐसा सोचकर। और उसने कहा कि Aladdin, मुझे तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत है। कैसी हेल्प? तो कल मैं, मैं एक बूढ़ा आदमी हूँ, कल मैं अपने खजाने को निकालने जाऊँगा जो कि मैं एक सीक्रेट प्लेस पर छुपा रखा है। Will you get it for me? क्या तुम उसे मेरे लिए निकालोगे? ऐसा उस झूठे अंकल ने, आ, Aladdin से पूछा। I will make you very rich if you help me. मैं तुम्हें बहुत अमीर बना दूंगा अगर तुमने मेरी सहायता की तो।
अब Aladdin क्या कहता है? Of course uncle, I will get your treasure for you. Aladdin कहता है कि बिल्कुल अंकल, क्यों नहीं, मैं आपका खजाना आपके लिए ज़रूर निकालूंगा। तो विजार्ड कहता है क्या? Thank you, we will leave early in the morning. तो धन्यवाद कहा और कहा कि हम लोग बहुत सुबह ही उस खजाने को निकालने निकल पड़ेंगे। अब देखिए दूसरे दृश्य में क्या होता है, सेकेंड सीन में Aladdin and the wizard are in a narrow valley. Aladdin और वो जादूगर बहुत ही सकरे वैली से होते हुए जा रहा था। The wizard lights a fire and throws a magic power in it. और उसने क्या किया कि विजार्ड ने एक लाइट जलाया और उसमें एक जादुई कुछ पावर फूंका। The earth shakes terribly and the ground opens. जैसे ही जादू किया जादूगर ने तो धरती थरथराने लगी, कांपने लगी, हिलने लगी बहुत ही भयानक तरीके से, और वहीं पर ग्राउंड ओपन हो गया, यानी कि धरती से एक जैसे कि धरती खुल गया वहाँ पर। There is a big square stone with a round brass ring on it. और वहाँ पर क्या था कि एक बड़ा सा स्क्वायर मतलब चौकोर इस तरह का एक स्क्वायर स्टोन से दरवाज़ा जैसा लगा हुआ था और उसमें एक ब्रास रिंग था धातु का, जिसको पकड़ के खींचा जा सके। Aladdin is astonished. Aladdin बिल्कुल अचंभित था ये सब देखकर, बिल्कुल चौंका हुआ था। तो विजार्ड कहता है Aladdin, Aladdin pull up the brass ring, इस ब्रास रिंग को खींचो। तो Aladdin क्या कहता है? Yes uncle, pulls up the ring. The stone moves to one side, he sees a flight of stairs. और Aladdin ने कहा हाँ अंकल, और उसने ऐसा कहकर जैसे ही उस स्टोन का ब्रास के हैंडल को खींचा तो वो बगल हो जाता है, साइड हो गया और गुफा का दरवाजा खुला और उसमें सीढ़ी था। तो जादूगर कहता है now go down and look for an old lamp. अब तुम अंदर जाओ, नीचे जाओ और एक पुराने लैंप को ढूंढो, चिराग को ढूंढो। Bring it to me, और जैसे ही अगर वो मिल जाए तो उसे लेकर मेरे पास आओ। Then take what you want from the cave, और उसके बाद तुम्हें इस गुफा से जो कुछ चाहिए उसके बाद तुम लेते रहना। सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, गुफा के अंदर जाना है, चिराग को ढूंढना है और उस चिराग को लेकर मेरे पास आना है, फिर जो चाहे तुम लेते रहना। फिर क्या होता है, कि देखिए कि Aladdin कहता है yes uncle, goes down and enters an enormous cave cave. और हाँ कह अंक, हाँ अंकल कहकर Aladdin अंदर चला गया। नीचे जैसे ही जाता है तो देखता है ये गुफा तो बहुत ही विशाल, बहुत बड़ा गुफा है। फिर Aladdin कहता है it's very dark in here, यहाँ तो बहुत अंधेरा है। But what's that shining over there, लेकिन वहाँ क्या चमक रहा है। उसने देखा कि इतने अंधेरी गुफा में वहाँ चमक क्या रहा है। रब्स his eyes, और उसने अपनी आँखों को रगड़ा। Golden jewels, what shall I take with me? This box of jewels और this bags of gold coins? Now where is the lamp? Ah, there is it, it is. I wonder why uncle wants this dirty old lamp. अब वो जैसे ही गुफा में जाता है उसकी आँखें चकाचौंध हो जाती है, क्योंकि वहाँ बहुत सारे गहने और सोने के सिक्के पड़े हुए थे। अब वो सोच रहा है इसमें से क्या वो अपने साथ लेकर जाए। फिर वो ये भी सोच रहा है कि इतने सारे गहनों, इतने सारे गोल्ड कॉइन्स को छोड़कर अंकल को वो गंदा सा पुराना सा चिराग ही क्यों चाहिए। ये भी सोच रहा है, ये भी सोचने वाली बात है ना, कितना खजाना नहीं चाहिए उसे, उसे चाहिए क्या, तो एक चिराग चाहिए। तो विजार्ड बाहर से आवाज़ देता है और कहता है hurry up, bring me the lamp quickly, जल्दी जल्दी करो और मेरे लिए वो जल्दी से लैंप ढूंढ कर मेरे पास ला दो। तो Aladdin कहता है I am coming uncle, I have the lamp. <clears throat> उसे लैंप मिल चुका है और वो कहता है मैं लैंप लेकर आ रहा हूँ। Starts climbing up the stairs, और वो सीढ़ी पर चढ़ते हुए कहता है I will give it to you, मैं इसे आपको दे दूँगा। भला उस पुराने लैंप का वो Aladdin क्या करेगा, Aladdin को तो कुछ पता भी नहीं था, इसलिए उसने कहा कि मैं जैसे ही बाहर आऊँगा इस लैंप को मैं आपको दे दूँगा। But first let me come out into the open air, लेकिन इससे पहले मुझे पहले बाहर आने दीजिए, खुली हवा में आने दीजिए, जब मैं बाहर आ जाऊँ तब मैं ये लैंप आपको दे दूँगा। तो जादूगर क्या कहता है, you wicked boy, give it to me at once और I will punish you, I will shut you up in the cave. तो जादूगर को गुस्सा आया और उसने कहता है जल्दी से मुझे अभी के अभी मुझे वो चिराग दो, नहीं तो मैं तुम्हें पनिश करूँगा, मैं तुम्हें सजा दूँगा। और कैसी सजा, तो मैं तुम्हें इसी गुफा में बंद कर दूँगा, ऐसा कहा उस जादूगर ने। तब Aladdin क्या कहता है, I won't give you the lamp. अब Aladdin को कुछ समझ में आने लगा, ये जादूगर में जरूर कोई बात है, ये झूठ मूठ का मुझे गुमराह कर रहा है, इसीलिए उसने कहा अब मैं इसे तुम्हें नहीं दूँगा।
अब विजार्ड को और भी ज़्यादा गुस्सा आ गया। Wizard angrily, then stay in the cave, throw some magic power on the square stone and shuts shouts a spell. अब उसे गुस्सा आया और उसने कहा तो रहो तुम इसी गुफा में। और ऐसा कहकर उसने कोई मैजिक पावर मारा और उस स्टोन स्टोन पर, स्क्वायर स्टोन पर, और उसने क्या किया, दरवाजे को, केव के दरवाजे को बंद कर दिया। The stone moves and shuts the cave. Stone move करके उस केव का केव को बंद कर दिया, केव के मुंह को बंद कर दिया। I can not get the lamp myself, someone has to get it for me, if I try to get it I will die. अब ऐसा भी सोच सकते हो ना कि जब ये काम उसने Aladdin को कहा करने के लिए, चिराग Aladdin को बोला लाने के लिए, तो वो खुद से भी ला सकता था, तो उसने ऐसा क्यों नहीं किया? ये बड़ा सवाल है ना, ऐसा उसने क्यों नहीं किया? तो ऐसा उसने उसने इसलिए नहीं किया क्योंकि वह जानता था कि अगर वो खुद से लैंप लाने जाता या ज़बरदस्ती Aladdin से वो चिराग लेता तो वो मर जाता। ठीक है, इसीलिए उसका वो चिराग तब होता जब वो कोई और लाकर उसे देता। तो तब Aladdin क्या करता है, देखो Aladdin कहता है I can't get out, मैं बाहर नहीं निकल सकता। Help help uncle, why have you shut me in. कृपया मेरी मदद करिए, मदद करिए अंकल, आपने मुझे इसमें, इस गुफा में क्यों बंद कर दिया? Sobbing, oh what shall I do, if I light this old lamp I may find my way out. I will clean it first. अब उसे, अब वो सुबकने लगा, रोने लगा और कहता है कि अब मैं क्या करूँगा, अब मैं कैसे इस गुफा से बाहर निकलूँगा। फिर उसने सोचा अगर मैं इस लैंप को जला दूं तो थोड़ी रोशनी हो जाएगी, और अगर थोड़ी रोशनी हो जाएगी तो मैं अपने घर का रास्ता ढूंढ पाऊंगा। तो सबसे पहले क्या करना होगा, उस लैंप को साफ करना पड़ेगा क्योंकि वो लैंप गंदा था। Takes the lamp and rubs it on on his shirt. A genie appears. और उस ओल्ड लैंप को साफ करने के लिए जैसे ही उसने उसे अपने शर्ट पर घिसा, उससे एक जीनी अपीयर हो गया। तो जीनी क्या कहता है, I am the servant of the lamp, मैं इस चिराग का नौकर हूँ। My house is in the lamp, और मेरा घर इसी चिराग में है। And the man who owns the lamp owns me. जो कोई आदमी इस चिराग का मालिक होता है वही मेरा भी मालिक हो जाता है। What what are your wishes?
अब अब वो कह रहा है कि तुम्हारी क्या इच्छा है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि जीन उससे निकलता है और ये कहता है कि मैं इस चिराग का नौकर हूँ, मेरा घर इसी चिराग में है और जिस आदमी का ये चिराग होता है मैं उसका भी नौकर हो जाता हूँ, तो मांगो तुम्हारी क्या इच्छा है। तब Aladdin कहता है, एम आई ड्रीमिंग, क्या मैं सपना देख रहा हूँ? पिंचेज हिमसेल्फ, आउच, उसने अपने आप को चिट्टी काटा। तो क्या वो सोचता है, I am awake, मैं तो जगा हुआ हूँ, मैं कोई सपना नहीं देख रहा हूँ। This is magic, यह तो जादू है। Genie, can you take me home along with all these jewels? अब देखो Aladdin भी कितना चालाक निकला, कितना होशियार निकला। एक ही विश में उसने सब कुछ मांग लिया। कहा, जीनी क्या तुम मुझे मेरे घर छोड़ सकते हो इन सारे ज्वेल्स के साथ, इन सारे खजानों के साथ, इन सारे गहनों के साथ क्या तुम मुझे मेरे घर छोड़ दोगे? तो जीनी कहता है, certainly master, away we go. कहता कि मैं जरूर, आ, मेरे आका, क्यों नहीं, हम लोग अभी चलेंगे। और Aladdin मोमेंट्स लेटर, Aladdin कहता है एक क्षण भर बाद, बस क्षण भर बाद, oh I am back in my house again, genie thank you, you saved my life. और क्षण भर में वो अपने घर में था और कहता है कि वाह, मैं तो अपने घर में वापस आ गया। और उसने इस चीज़ के लिए जीनी को धन्यवाद कहा और कहा तुमने मेरी तो जी, मेरी, अ, मेरा जीवन बचा दिया है ना। तब जरीना जो कि Aladdin की माँ थी, उसने कहा, वो कहा, उसने कहा Aladdin, Aladdin what happened, Aladdin क्या हुआ? He tells his mother the whole story. और जब जरीना ने पूछा तो Aladdin ने सारी कहानी बता डाली, कह दिया कि कैसे कैसे उसके साथ क्या कुछ हुआ था। फिर क्या होता है बच्चों, तो जरीना कहती है कि that was not your uncle, वो तुम्हारे अंकल नहीं थे। He was a wicked wizard, वो तो बहुत बुरा जादूगर था। रिमेंबर वन थिंग, हमेशा एक बात याद रखो, नेवर टॉक टू स्ट्रेंजर्स, कभी भी किसी अजनबी से बात नहीं करो। ऐसे लोगों को जिसे आप नहीं जानते हो उसे स्ट्रेंजर कहा जाता है। किसी भी स्ट्रेंजर से बात मत करो। And tell and tell them where you live, और ना ही उसे ये बताओ कि तुम कहाँ रहते हो। किसी भी स्ट्रेंजर को अपना पता नहीं बताना चाहिए। तब Aladdin कहता है यस मॉम, हाँ माँ, I will remember that, मैं हमेशा इसे याद रखूँगा और कभी भी किसी स्ट्रेंजर से बात नहीं करूँगा और उसे मैं अपना एड्रेस नहीं बताऊँगा। अब उसके बाद फिर क्या होता है, Aladdin became very rich with the help of the genie, और जीनी की सहायता से Aladdin बहुत अमीर हो गया।
He and his mother lived happily ever after. और उसके बाद से हमेशा से उसकी माँ और Aladdin दोनों खुशी खुशी रहने लगे। तो ये कहानी बहुत ही अच्छी लगी ना, मुझे भी बहुत अच्छी लगी। तो अब क्या करना है, इस कहानी को अच्छे से पढ़ना है, वीडियो को देखना है, समझना है, फिर आपको इसके सारे ऑब्जेक्टिव्स को सॉल्व करना है। Okay, thank you.